हलो समनित मित्रो एस्ट्रो न्यूज में आपका स्वागत है मैं आपका जोतिस मित्र जग्दी सोनी आज मैं आपको इस वीडियो में सोंबती अमावस्या के बारे में कुछ बते बताना चाहता हूँ आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज मित्रो 11 ऐपरेल 2021 है रवीवार का दिन है अमावस्या आज भी थी और कल सुबह 12 ऐपरेल 2021 सोंबर को सुबह आठ बजे तक छत्र करशन अमावस्या रहेगी यानि की सुर्य उद्द्य के समय भी अमावस्या रहेगी इसलिए सुमार के दिन भी अमावस्या तिती मनाई जाएगी और सुमार के दिन जो अमावस्या आती है उसे सुमती अमावस्या का नाम दिया जाता है सुमतियमावस्या के दिन भगवान सिव की पुजा से काफी सुब फल मिलते हैं और रुके हुए आपके जो भी काम है वहे बनने लगते हैं यदि आप भगवान सिव की पुजा सुमतियमावस्या के दिन अगर करें तो इसका काफी सुब फल मिलता है इसके साथ-साथ पीपल के वरक्ष की पुजा भी जरूर करनी चाहिए मित्रो सुम्बति मवश्या के दिन यदि आप वगवान शिव की पुजा के साथ-साथ पीपल के वरक्ष में भी कच्छा दूद और जल मिला कर डाले तो इसे भी आपको काफी सुब पर भाव मिल सकता है आपके जीवन की जो मुश्किले हैं मुसीबते हैं जो संगर्स है वहे भी आपका संगर्स जो है वो समप्त हो सकता है और इसके साथ साथ यदि आप पर पित्र दोस है तो ये सुमबती हमावत सकते दिन पिपल की पुजा करना पित्र दोस का सबसे अच्छा उपाए माना जाता है सुबह सनान करने के पस्चात आप पिपल के वरक्स में कच्छा दूद और जल मिलाकर डाले अपने पुरवजों क अपने पित्रों को याद करें उन से जाने अन जाने की गई गल्तियों के लिए एक्षमा मांगे और बगवान शिव और माता पारवती की पुजा भी जरूर करें वो इसलिए कि पिपल के वरक्स में त्री देव का वास माना जाता है ब्रहमा विश्णु महेश का वास जो है पित्रों वो पिपल के वरक्स में माना गया है इसके साथ साथ अपने पुर्वज अपने पित्र भी पिपल में ही वास करते हैं तो इसलिए सोंबती जमावस्या के दिन पिपल की पुजा जरूर करनी चाहिए और सुर्यस्त के बाद जो है उसी पिपल के नीचे सरसों के ते पक्ड जलाना चाहिए अपने पुर्वजों से माफी अक्षमा जरूर मागनी चाहिए और बगवान सिव की पूजा भी जरूर करें इसके साथ साथ यदि आप जरूर्तमंद व्यक्तियों को भोजन भी करवा पाएं तो ये सबसे अच्छा उपाए है सुम्मतिय मावश्या के दिन किनी गریब लोगों को जरूर्तमंद लोगों को बोजन जरूर करवाना चाहिए आप अपनी इच्छा से अपनी श्रद्दा से हैं मित्रो इसके साथ साथ पवित्र नदियों में आपको सनान भी करना चाहिए यदि आप किसी पवित्र नदी में सनान नहीं कर पा रहें तो कोई समस्या की बात नहीं है आपके गर में गंगाजल मुझूद होगा सुबह अमावस्या के दिन सनान करते समय थोड़ा गंगाजल जो है वो सनान करने वाले पानी में डाल कर उससे सनान कर सकते हैं उसका पुन्य भी आपको पिवित्र नदी में सनान करने के बराबर ही मिलेगा तो आज के लिए इतना ही आज मैंने आपको सुमतियों मवस्या के बारे में कुछ बाते बताई हैं मुझे उमीद है ये बाते आपको जरूर पसंदाई होगी और आप इनको जरूर फोलो करेंगे